जय हिंद फ्रेंड्स। World history की सीरीज में हम लोग आगे बढ़ रहे थे और अभी तक हमने तीन टॉपिक्स देख लिए थे। वो क्या क्या थे टॉपिक्स? पहला था इनलाइटनमेंट और दूसरा था उसका परिणाम औद्योगिक क्रांति और तीसरा था औद्योगिक क्रांति की पहली भौतिक रूप से परिणति जो हुई वो हुई अमेरिकी क्रांति में। अमेरिकी क्रांति का बैकग्राउंड हम लोगों ने समझ लिया था, कुछ उसके कारण हमने समझ लिए थे और आज उन्हीं का आगे बढ़ते हैं उसी टॉपिक पर और देखते हैं कि जो आधार तैयार किया गया था अमेरिकी क्रांति के लिए तो उसमें चिंगारी किसने लगाई, मतलब उसका तात्कालिक कारण क्या था। रोष ये सब इकट्ठा हो रहा था, संतोष ये सब चल रहा था, लेकिन फाइनली उसको चिंगारी किसने लगाई। ठीक, तो तात्कालिक कारण की बात की जा रही है। तो आज देखिए तात्कालिक कारण या इमीडिएट कॉज, और इसका तात्कालिक कारण जो था वो था सप्तवर्षीय युद्ध, सेवन ईयर वॉर। कब से कब तक था ये? सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ। किसके किसके बीच हुआ था? तो यूरोप में दो कंट्रीज थी, एक है ऑस्ट्रिया, इसकी राजधानी बहुत पूछी जाती है वियना, ठीक। International atomic agency, energy agency जो है उसका हेडक्वार्टर है यहाँ पर वियना में, ठीक है। ऑस्ट्रिया है और दूसरी है हम्म, पर्सिया। पर्सिया दरअसल जर्मनी का एक राज्य था, जर्मन राज्य था, ठीक। ये जो मैंने आपको बताया है कि इनलाइटनमेंट के बाद जो घटना हुई वो हुई कौन सी? औद्योगिक क्रांति। और औद्योगिक क्रांति ही आगे जितनी भी घटनाएं हैं उनका क्या है? जनक है। औद्योगिक क्रांति के लिए ही आगे लड़ाइयाँ होंगी और उन लड़ाइयों में औद्योगिक क्रांति का जो लोहा और कोयला के लिए इशू था वो हमेशा क्या रहेगा? चलता रहेगा।
अब इस इशू में सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है कि इन दोनों के बीच जो लड़ाई चल रही है वो एक एरिया पड़ रहा था सिलसी, इस एरिया के लिए लड़ाई चल रही थी। ये एरिया कोल एंड आयरन, कोयला और लोहा यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में मिल रहा था, मतलब coal and iron rich land थी ये, ठीक। इस लैंड के लिए इन दोनों में लड़ाई शुरू हुई। ऑस्ट्रिया और जर्मनी का एक राज्य था पर्सिया, बिस्मार्क यहीं के थे, पर्सिया के ही, ठीक, आपने नाम सुना होगा। अब देखिए फ्रांस, फ्रांस के पास लोहा का और कोयला का कोई क्षेत्र नहीं था, आयरन एंड कोल नहीं था। ये कहाँ से ले रहे थे? ये ले रहे थे राइनलैंड से। राइनलैंड कहाँ, कहाँ का था क्षेत्र? ये था जर्मनी का। ये जर्मन स्टेट है और ये जर्मन टेरिटरी है। अब ये बताइए कि अगर जर्मन मजबूत हो जाएंगे तो क्या ये राइनलैंड से लोहा और कोयला ले सकते हैं? फ्रांस नहीं ले सकते। तो स्वाभाविक सी बात है कि ये किसको सपोर्ट करेंगे? ऑस्ट्रिया को। किसको सपोर्ट करेंगे? ऑस्ट्रिया को। क्यों? क्योंकि ये नहीं चाहते कि जर्मन क्या हो, मजबूत हो, क्योंकि जैसे ही जर्मनी मजबूत हुआ वो राइनलैंड से कोयला और लोहा नहीं ले सकते। कौन? फ्रांस। और इंडस्ट्रियल revolution का बैकग्राउंड चल ही रहा है, तो ये स्वाभाविक सी बात है किसके सपोर्ट में आ गए? ऑस्ट्रिया के सपोर्ट में। अब इससे ब्रिटेन को दिक्कत हुई। ब्रिटेन को क्या दिक्कत हुई कि अगर यूरोप में फ्रांस मजबूत हो गया Economic रूप से तो हमारा जो पूंजीवाद और उपनिवेशवाद का दौर है उस पर क्या लग जाएगा? ब्रेक लग जाएगा, ठीक। तो ब्रिटेन किसके पक्ष में आ गए? पर्सियन के पक्ष में। सारा खेल केवल और केवल इंटरेस्ट। मैंने आपको बताया कि इनलाइटनमेंट के बाद जो घटना घटी जिसने पूरे वर्ल्ड को चेंज कर दिया वो थी इंडस्ट्रियल revolution.
इंडस्ट्रियल revolution ही बाकी सारी घटनाओं का, चाहे वो प्रत्यक्ष रूप से चाहे परोक्ष रूप से, वो काज होगा और ये चलता रहेगा सेकेंड वर्ल्ड वार तक और रुकेगा नहीं। अभी भी इंडस्ट्रियल revolution की फोर्थ स्टेज चल रही है। तो आज के समय में भी जहाँ भी जो मिनरल रिच लैंड होगी वहाँ पर हमेशा क्या रहेगा, डिस्प्यूट रहेगा दो देशों के बीच में। ये कंफर्म है। विवादित क्षेत्र उसको जानबूझ करके बनाया जाता है। अब ये बताइए, सिंपल सी बात ये है कि इनका इनके साथ सपोर्ट करना लाजमी था। क्यों? क्योंकि इनका interest iron and coal industrial revolution के लिए था। इनका इनके लिए सपोर्ट करना लाजमी था। क्यों? क्योंकि इनका इंटरेस्ट ये था कि फ्रांस मजबूत ना होने पर। अब इसका परिणाम ये हुआ, इसका काज क्या हुआ? शुरुआत तो यूरोप के दो स्टेट से हुई थी, लेकिन उसको किसने बदल दिया? अपने अपने ईगो पर ले लिया ब्रिटेन और फ्रांस ने। और इसका परिणाम ये हुआ Economic क्राइसिस, वित्तीय संकट, आर्थिक संकट। अब आर्थिक संकट जो हुआ तो ये तो बर्बाद हो गए। कैसे बर्बाद हुए आपको भी बताएंगे जब थोड़ा डिटेल में चलेंगे तब। अभी के लिए जान लीजिए कि ये तो बेकार बर्बाद हो गए, और ये इतना बर्बाद हो गए कि ये जो है क्या हुआ, सड़क पर आ गए। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने अमेरिकी जो कॉलोनी थी, उपनिवेश थे, टैक्स लगा दिया। क्यों लगाया टैक्स? बैकग्राउंड क्या चल रहा है? सेवन ईयर वार। अब जब टैक्स लगा दिए, टैक्स लगाने का अधिकार इनको नहीं था। मैंने आपको पहले ही बताया है कि दोषपूर्ण प्रशासनिक संरचना थी। टैक्स कौन लगाता? वहाँ की उनकी विधायिका। विधायिका के ऊपर कौन बैठा था? गवर्नर। गवर्नर इनका आदमी था। लेकिन उन्होंने क्या कर दिया, डायरेक्ट ही उस पर टैक्स लगा दिया, जबकि टैक्स लगाना इनका अधिकार नहीं था। और यहीं से क्या हुआ कि अमेरिकियों ने नारा दिया, नो टैक्स विदाउट रिप्रेजेंटेशन, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। जब उस पार्लियामेंट में, ब्रिटिश पार्लियामेंट में हमारा कोई प्रतिनिधि नहीं है तो उनको कोई अधिकार नहीं है कि हम पर टैक्स लगा सके।
ठीक, बात समझ में आ गई। ये जो सप्तवर्षीय युद्ध सेवन ईयर वार, इसके बाद एक घटना घट गई जिसको बोलते हैं बोस्टन टी पार्टी, और ये बना immediate cause of American revolution. अमेरिकी क्रांति का तात्कालिक कारण सप्तवर्षीय युद्ध बैकग्राउंड में चल रहा है और तात्कालिक कारण क्या बना? बोस्टन टी पार्टी। ठीक, चलिए नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए, क्रांति के चरण। अमेरिकी क्रांति के चरण। अमेरिकी क्रांति के चरण, देखिए क्रांति के चरण हमेशा जो है तीन होंगे, मिनिमम तीन होंगे ही होंगे, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। आप सिंपल सी सोचिए, अगर आपका किसी व्यक्ति के साथ या किसी रिश्तेदारी में कोई संबंध बहुत अच्छा होता है या बहुत ख़राब होता है तो उसका ज़रा बैकग्राउंड आप एक बार देख करके सोचिएगा कि सबसे पहले क्या होगा, शुरुआत होगी। शुरुआत होगी तो उसके पहले कुछ आधारभूत चीज़ें चली आएंगी। जैसे आपका सपोज किसी रिलेटिव से कुछ जो है लड़ाई झगड़ा हुआ, तो शुरुआत आप देखिए, उसको सोचिए कि शुरुआत कहाँ से हुई। सपोज आप उनके घर में गए, उन्होंने आपके साथ कुछ अच्छा व्यवहार नहीं किया या व्यवहार में भेदभाव कर दिया कि उनको जो है लड्डू लाए पानी पीने को और हमको क्या लाए, गुड़ या बतासा। तो वहीं से दिमाग में क्या है, सोच चल रही है, ये बैकग्राउंड है। अब फिर किसी मुद्दे पर ज़्यादा गर्मा गर्मी हो जाएगी और फिर लास्ट में जाकर क्या हो जाएगा, रिलेशन बिल्कुल से टूट जाएगा, विच्छेद हो जाएगा। ठीक, तो वैसे ही क्रांति में भी होगा। अब किसी भी देश की क्रांति या स्वतंत्रता संग्राम जो भी होगा उसमें क्या होगा, पहले एक बैकग्राउंड होगा, फर्स्ट स्टेप जिसे आप कहते हैं। तो पहला होगा तनाव, इसको हिंदी इंग्लिश में लिखिएगा रिफ्ट, तनाव की शुरुआत। यहां से ये बेस बनाएंगे तनाव। ठीक, उसके बाद जो दूसरा बिंदु होगा वो क्या होगा, स्ट्रगल, संघर्ष। संघर्ष। और तीसरा जाकर के जहां पर पूरी तरीके से संबंध विच्छेद हो जाएगा वो हो जाएगा ब्लास्ट या विस्फोट।
ठीक, ये अमेरिकी क्रांति के चरण में हम लोगों को ये समझना है कि किसी भी क्रांति में ये तीन स्टेप जरूर होंगे। इन्हीं तीन स्टेप को हर जगह आपको ढूंढना है कि बेस क्या चल रहा था, बैकग्राउंड क्या चल रहा था, किस मुद्दे पर जाकर के संघर्ष हो गया और किस मुद्दे पर जाकर के विच्छेद हो गया, ब्लास्ट हो गया। ठीक, ये क्या है, क्रांति की चरम अवस्था है। यहाँ पर आर या पार वाला मामला हो जाता है। ठीक है, अमेरिकी क्रांति के चरण भी इसको कह सकते हैं। इसी में आप दूसरी हेडिंग भी डाल सकते हैं कि ब्रिटिश ने क्रांति को रोकने के लिए क्या-क्या प्रयास किए। तो ब्रिटिश द्वारा या ब्रिटेन द्वारा किए गए प्रयास। ठीक, तो सबसे पहला स्टेप देख लेते हैं। पहला चरण किसका चरण है ये? टकराव या तनाव की शुरुआत कहां से हुई वो देखते हैं। देखिए, जब सप्तवर्षीय युद्ध हुआ, सप्तवर्षीय युद्ध कब समाप्त हुआ? 1756 से लेकर के तिरसठ तक चला। इसके बाद 1760 का जो दशक है उसके बैकग्राउंड में क्या चल रहा है? 1750 में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हो चुकी है। उपनिवेशवाद और पूंजीवाद की, साम्राज्यवाद की क्या है, होड़ मच रही है। ठीक, कि कहाँ पर जो है कब्जा किया जाए, रिसोर्सेज का इस्तेमाल किया जाए ताकि वो औद्योगिक क्रांति से जो है अपने देश को बढ़ावा मिले, आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से मजबूती मिले। ये सब बैकग्राउंड में चल रहा है। अब बात ये हुई कि सप्तवर्षीय युद्ध के बाद जब आर्थिक स्थिति बिल्कुल से डगमगा गई तो जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, इनका नाम था ग्रेनविले। ठीक, इन्होंने क्या किया, समाप्ति के बाद थ्री पॉइंट डिक्लेरेशन ले आए। थ्री पॉइंट प्रोग्राम लिखिए, डिक्लेरेशन नहीं इसको, त्रिबिंदु योजना। एक ऐसा प्लान ले आए जिसमें इन्होंने तीन पॉइंट बताए थे। अब इनका पॉइंट जरा सुन लेते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट इन्होंने बताए थे।
पहला पॉइंट ये बताया था कि सप्तवर्षीय युद्ध जो लड़ा गया है वो किसके लिए लड़ा गया है? अमेरिकी उपनिवेशों की रक्षा के लिए, की रक्षा के लिए। अब अगर अमेरिकी उपनिवेशों की रक्षा के लिए लड़ा गया है तो इसमें जो भी इसके परिणाम हुए उसका भुगतान कौन करेगा? अमेरिकी। जब इनके लिए लड़ा गया है तो अमेरिकी कॉलोनियां करेंगी, अमेरिकी उपनिवेश करेंगे। ये पहला इनका पॉइंट था। इसके लिए अब कैसे भुगतान करेंगे? स्वाभाविक सी बात है कि अगर आर्थिक संकट है तो उसका भुगतान, आर्थिक समस्या है तो आर्थिक ही होगा। तो इसके लिए इन्होंने क्या लगाए? नए टैक्स लगा दिए। नए टैक्स कौन कौन से थे? एक तो थी स्टाम्प ड्यूटी और दूसरा है शुगर टैक्स, चीनी पर कर बढ़ा दिया गया, लगा दिया गया। ठीक, नए कर थे ये पहला था। दूसरा ये था, दूसरा इन्होंने क्या कहा कि सप्तवर्षीय युद्ध के दौरान अमेरिकी लोगों ने फायदा उठाया। फायदा किस तरह उठाया? पुराने कानून तोड़े, पुराने कानून तोड़े। तो जैसे नौ परिवहन नेविगेशन लॉ, नौ परिवहन कानून आपको याद होगा कि कुछ चीज़ों के लिए मतलब केवल ब्रिटिश जहाज ही अमेरिकी तट पर आ सकते थे, बाकी और कोई जहाज नहीं आ सकते थे। लेकिन इस दौरान क्या हुआ, फ्रांस के जहाज भी आए थे। ठीक, फ्रांस मैंने आपको बता दिया था कि ये क्या है, आ, कनाडा जो है वो फ्रांस का उपनिवेश था पहले। ठीक, फिर इसी सप्तवर्षीय युद्ध में फ्रांस को वहाँ से जाना पड़ा। ठीक, फिर वहाँ पर किसका अधिकार हो गया? ब्रिटेन का। ठीक है, तो नौ परिवहन कानून इन्होंने तोड़ा। तो सेकंड पॉइंट में इन्होंने ये कहा कि पुराने कानूनों का सख्ती से पालन किया जाए, strict implementation of old rules, सख्ती से पालन।
ये सेकंड बात थी। और तीसरी बात क्या थी? तीसरी बात ये थी कि स्थानीय लोगों की रक्षा के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया। जब आप अमेरिका देखेंगे, सपोज ये अमेरिका है, ये है इसका पूर्वी तट और ये है पश्चिमी तट। तो क्या था कि जो अमेरिकन कॉलोनीज थी वो इधर थी, तो इनको इधर की तरफ बढ़ने से क्या कर दिया गया? प्रतिबंधित कर दिया गया। क्या कहा गया कि जो स्थानीय लोग हैं, इंडिजिनस पीपल हैं, उनको क्या किया जाए, उनके अधिकारों की रक्षा के लिए इनका विस्तार इधर से इधर ना होने पाए, इसलिए इन पर क्या लगा दिया गया? प्रतिबंध। ये स्थानीय लोग कौन से थे? जिनको आप रेड इंडियंस बोलते हैं। ठीक, बात समझ में आ गई, बैकग्राउंड क्लियर है। ये तीन स्टेप जो है, तीन चरण उन्होंने बताया। ठीक, थ्री पॉइंट प्रोग्राम में यही तीन बातें कही गई। अब अमेरिकियों ने कहा, उनसे एक एक करके क्वेश्चन पूछा कि आपने टैक्स लगाया, क्या हम टैक्स देने से मना कर रहे हैं? नहीं, हमारी सिर्फ इतनी सी मांग है कि आपने एक क्या किया था, जेंटलमैन रेजोल्यूशन लाए थे। जेंटलमैन रेजोल्यूशन क्या था? ये कहा गया था ब्रिटिश के द्वारा कि जो भी टैक्स देगा उसको ब्रिटिश पार्लियामेंट में क्या मिलेगा? रिप्रेजेंटेशन। ये कौन कहा था? ब्रिटेन ने। तो अमेरिकियों ने कहा कि हम आपको टैक्स देने से मना कर रहे हैं? नहीं मना कर रहे हैं, हम तो सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि आप ही के द्वारा कहा गया ये रिजोल्यूशन और आप ही पूरा नहीं कर रहे हो। जब हम आपको ये कह रहे हैं कि आप पैसा लो लेकिन हमें प्रतिनिधित्व तो दो, वहां पर रिप्रेजेंटेशन तो दो। मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि ये अमेरिकी उपनिवेश वही थे जो वहां से छटे हुए लोग या जिनको सजा के तौर पर देश निकाला दे दिया जाता था, उन्हीं लोगों को यहाँ पर आकर के बसाया गया था अमेरिका में। तो इन लोगों को वहाँ की पूरी जानकारी थी, लिबर्टी की पूरी जानकारी थी, स्वतंत्रता की पूरी जानकारी थी, वहाँ पर जो औद्योगिक क्रांति हुई थी उसकी पूरी जानकारी थी। तो ये सारी बात थी। अब ये उसी चीज़ को क्या कर रहे थे, अपने अधिकार के लिए मांग रहे थे।
कि हम आपको टैक्स देने से मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमें क्या दीजिए आप अपना पार्लियामेंट में रिप्रेजेंटेशन। और ये आप ही ने रेजोल्यूशन लाए, हम तो लाए नहीं, और आप ही कह रहे हो जेंटलमैन, तो साबित करो ना कि आप जेंटलमैन हो। ठीक, ये पहले पहला उन्होंने ये करके क्या नारा दिया, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, नहीं तो कर नहीं। ठीक, यहां पर इन कानूनों के तहत क्या कहा गया कि जब आप बता रहे हो कि सप्तवर्षीय युद्ध लड़ा गया किसके लिए, अमेरिकी उपनिवेश के लिए, तो क्या जो आप भारत में लड़ रहे हो फ्रांस से, वो भी अमेरिकी उपनिवेशों की रक्षा के लिए लड़ रहे हो? इसलिए झूठ बोलना और बेवकूफ़ बनाना बंद करो। ठीक, तीसरी बात, तीसरी बात क्या कह रहे हैं कि जो रेड इंडियंस हैं उनकी स्थानीय लोगों के अधिकारों की चिंता उनको हो रही है। अब अमेरिकी लोगों ने ये कहा कि अपने दिन भूल गए जब आपने उनको अत्याचार किया, उन पर उन पर इतना ज़्यादा शोषण और अत्याचार बढ़ गया, इतना ज़्यादा जो है मृत्यु हुई उनकी कि आज तक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मुकदमा चल रहा है ब्रिटेन के ऊपर कि इन्होंने इतने रेड इंडियंस मारे हैं उस समय, आज तक मुकदमा चल रहा है। और आप क्या कह रहे हो कि जो है आपको स्थानीय लोगों की जो है चिंता है, उनके अधिकारों की चिंता है, तो ये बेवकूफ़ बनाना, फर्जी बातें करना बंद कीजिए। ठीक, और इसी परिप्रेक्ष्य में अमेरिका में संगठनों की स्थापना होती है। कौन कौन से दो संगठन हैं? मुक्तिपुत्र और मुक्तिपुत्री। मुक्तिपुत्र को करते हैं सन्स ऑफ लिबर्टी और मुक्तिपुत्री को डॉटर्स ऑफ लिबर्टी। ये कुछ नहीं है, ये संगठन है जिनके द्वारा अमेरिकी लोगों ने क्या किया, विरोध प्रकट किया। और ये इन संगठनों ने क्या किया, स्टाम्प वेंडर्स को टारगेट किया। इनके टारगेट वही थे और टारगेट करके क्या किया, स्टैंप निकाला और उसको क्या कर दिया, जला दिया।
स्टैंप ड्यूटी उन्होंने बढ़ाई थी ना, जब स्टैंप ही नहीं रहेगा तो ड्यूटी किस बात की? ठीक, तो पहला तनाव का बिंदु यहाँ से शुरू हो गया जब उनका थ्री पॉइंट प्रोग्राम आया ग्रेनविले का, और उन्होंने इन तीन पॉइंटों में जो जो चीज़ें कही उन सबको अमेरिका ने क्या कर दिया, नकार दिया। ठीक, नकार इस वजह से दिया क्योंकि अब अमेरिका पहले वाला अमेरिका नहीं रह गया था। वो सिर्फ यही कह रहा था, अभी स्वतंत्रता की बात नहीं कर रहा है, वो सिर्फ यही कह रहा है कि सुधार कर लीजिए अपनी कार्य प्रणाली में, चेतावनी दे रहा है। क्यों? क्योंकि उसको ब्रिटेन की बलि लेनी है, तो अभी पहले उसको क्या करेंगे, समझाएंगे कि मान जाओ, मान जाओ, मान जाओ। ठीक, अब ये क्या है, वैचारिक रूप से, राजनीतिक रूप से परिपक्व अवस्था में है, ये अपने शोषण को जान गए हैं और अब उस, उस शोषण क्या हो रहा है, बर्दाश्त नहीं हो रहा उनसे। ठीक, तो टकराहट का बिंदु आपको पता चल गया कि ग्रेनविले के तीन पॉइंट प्रोग्राम, उसके बाद उसकी परिणति ये हुई कि ये दो संगठन बने और स्टाम्प को क्या कर दिया गया, जला दिया गया। ठीक, तो पहला टकरावट, टकराहट का बिंदु ये था, पहला चरण। सेकंड चरण, सेकंड चरण क्या कह रहा है कि रॉकिंघम घोषणा से बात कहां तक पहुंची, बोस्टन नरसंहार तक। ये जो पहला चरण था, पहला चरण ये कहां से शुरुआत हुई, ग्रेनविले पॉलिसी नीति से कहां पर बात पहुंची, संगठनों की स्थापना। ये टकराहट का बिंदु था, ये पहला चरण था। सेकंड चरण क्या कह रहा है, रॉकिंघम घोषणा से बोस्टन नरसंहार तक, यहां पर स्ट्रगल हो जाएगा, सेकंड बिंदु है ये। ठीक, सेकंड स्टेप। देखिए सत्रह सौ जो साठ मत लिखिए, सत्रह सौ सत्तर का दशक लिखिए। इसमें क्या चल रहा है, पहला, औद्योगिक क्रांति का बैकग्राउंड चल रहा है। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? 1750 में। उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद, कोलोनिज्म एंड इंपीरियलिज्म, ये जो है इनकी होड़ हो रही है। कौन कितने उपनिवेश बना सकता है, कब्जा कर सकता है, ठीक। और तीसरा, वर्ल्ड ट्रेड, विश्व व्यापार, इस पर क्या हो रहा है? कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा, किसके किसके बीच में? ब्रिटेन और फ्रांस। इतना सब समस्या पहले से चल रही है और उसी बीच में एक नई समस्या खड़ी हुई थी, अमेरिकी उपनिवेश में अशांति, अनरेस्ट, अनरेस्ट। अब ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ये कहा कि ये सब पहले से चल रहा है, अब हमारे पास इतनी क्षमता नहीं है कि हम इसको झेल सकें। तो क्या हुआ, ग्रेनविले जो पीएम थे उनको इस्तीफा देना पड़ा। उनको क्या करना पड़ा? इस्तीफा देना पड़ा, ठीक। अब नए पीएम कौन बने? रॉकिंघम। नए पीएम बनते ही इन्होंने क्या किया, इनके जो वित्त मंत्री थे टाउनसेंड, इन्होंने क्या किया, घोषणा की कि आपको टैक्स नहीं देना, ठीक है, टैक्स खत्म करते हैं, शुगर टैक्स, स्टाम्प ड्यूटी, इनसे आपको दिक्कत है, ठीक है, ख़त्म कर देते हैं, ख़त्म कर दिया। लेकिन इन्होंने क्या किया कि ग्रेनविले द्वारा लगाए गए करों को समाप्त, समाप्त कर दिया। लेकिन साथ में ये क्या कहा, ब्रिटिश संसद को अमेरिकी उपनिवेशों पर, अमेरिकी कॉलोनियों पर कर लगाने का अधिकार है, टैक्स लगाने का राइट है अभी भी। और साथ में और क्या किया, ये नए कर तो समाप्त कर दिए, साथ में और क्या किया, ये उद्घोषणा की कि कर लगाने का अधिकार है। उसके बाद क्या किया कि कुछ वस्तुओं पर आयात शुल्क, आयात शुल्क का मतलब इंपोर्ट ड्यूटी, वो बढ़ा दी। ये आयात शुल्क उन वस्तुओं पर बढ़ाया गया जिनको अमेरिका आयात करता था। कहाँ से? ब्रिटेन से। कौन कौन सी वस्तुएं हैं ये? एक तो है चाय, दूसरा है पेपर और तीसरा है कांच और धातुएं, मेटल्स। पुराने कर समाप्त, ब्रिटिश पार्लियामेंट को कर लगाने का अधिकार और कुछ करों पर इंपोर्ट, कुछ वस्तुओं पर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी। ये तीन काम इन्होंने किए। अब अमेरिकी ने फिर से इनको कहा कि ए बी सी डी आती है आपको? कह रहे हाँ बिल्कुल आती है। कह रहे हैं जब ए बी सी डी आती है तो हम आपको कर देने से मना किए, टैक्स देने से मना किए? इन्होंने कहा नहीं। कह रहे हैं फिर पैसा ही चाहिए ना आपको, आर्थिक संकट है आपके पास, आप पैसा ले लो, खूब लगाओ कर, खूब हमसे पैसा लो, लेकिन क्या है, हमें ब्रिटिश पार्लियामेंट में रिप्रेजेंटेशन दो। अब यही चीज इसके विरोध में सैमुअल एडम्स के नेतृत्व में जन आंदोलन हुआ। कहाँ? बोस्टन में। और यहाँ पर ये केवल और केवल प्रतिरोध कर रहे थे शांतिपूर्वक, और कुछ नहीं था। और यहाँ पर ब्रिटेन ने क्या कर दिया, ठीक वही घटना रिपीट कर दी जैसा उन्होंने क्या किया था जलियांवाला बाग कांड में किया, प्लंडर। ठीक, उसके लिए माफी वर्ड नहीं है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर क्या कर दिया, गोली चलवा दी। और गोली चलवा दी तो इसी का नाम है बोस्टन मैसाकर, बोस्टन नरसंहार की घटना।
जो डिस्टर्ब्ड आदमी होता है ना, उसको ज़्यादा छेड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि एक क्या है, लिमिट। जब ये बार बार कह रहे हैं, अभी ये स्वतंत्रता की मांग नहीं कर रहे हैं, आप गौर से सुनिए इनके चरणों में कि पहले इन्होंने कहा कि सुधर जाइए, फिर बाद में भी यही कह रहे हैं कि हमसे पैसा ले लो, टैक्स लो, आपका खूब अधिकार है, लेकिन हमें उस पार्लियामेंट में रिप्रेजेंटेशन दो। जेंटलमैन रिजोल्यूशन हम नहीं लाए थे, आप ही लाए थे, आप ही अपने आप को जेंटलमैन कह रहे हो, तो जब कह रहे हो तो साबित करो, हम तो यही कह रहे हैं ना। अब यहाँ पर क्या हो गया, ब्रिटेन ने क्या कर दिया, ब्लंडर कर दिया, जो कि माफ़ी लायक नहीं था। ठीक, तो यहाँ पर क्या हो गया, स्ट्रगल हो गया शुरू। अब लास्ट स्टेप, चरण तीन, इसमें क्या हुआ कि ब्लास्ट हो गया। ब्लास्ट का मतलब विस्फोट। ये हुआ। इस चरण तीन में कौन सी घटना हुई, Lord North tea policy, Lord North की चाय नीति, और साथ में ये घटना का अंत कहाँ हुआ, विस्फोट कहाँ हुआ, Boston tea party, Boston tea party. ठीक, इसमें आपको ये ध्यान में रखना है कि जब तनाव एक चरम स्थिति में बदल गया संघर्ष के बाद, तो विस्फोट होना ही होना है। क्यों? क्योंकि मनुष्य की सहने की एक क्या है, क्षमता है। जैसे रबड़ है, रबड़ को आप कितना भी बढ़ाइए, एक समय बाद क्या हो जाती है, टूट हो जाती है, उसकी एक इलास्टिसिटी है फिक्स कि उतना ही बढ़ सकती है। तो ठीक वैसे ही इनकी भी एक क्या है, सहनशील क्षमता है। और जब भीड़ हो तो बात ही अलग है। ठीक, अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो 1770 का डिकेड है, दशक, वो सब कुछ चल रहा है आपके, वो उपनिवेशवाद, साम्राज्यवाद की होड़ और इंडस्ट्रियल revolution, वर्ल्ड ट्रेड में कंपटीशन, ये सब चल रहा है। ठीक, हुआ क्या, ईस्ट इंडिया कंपनी को बैंक ऑफ इंग्लैंड से कर्ज मांगना पड़ा। बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि जिस कंपनी को पूर्व के साथ व्यापार करने में मोनोपोली थी और वही कंपनी दिवालिया होने के कगार पर पहुँच गई 1770 के आसपास। एक तो दो युद्ध इन्होंने लड़े, प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, उसके बाद इनको दीवानी राइट्स मिले। और मैंने आपको बताया कि रॉबर्ट क्लाइव ने जो फार्मूला लगाया था राजा बनाने का, जो फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने शुरू किया था और उसको कंपनी ने इम्प्लीमेंट कर दिया, और ख़ास करके सबसे पहला जो गवर्नर था रॉबर्ट क्लाइव, उन्होंने इम्प्लीमेंट किया तो उनको बहुत ज़्यादा धन मिला। वो धन मिला उसको पर्सनल, वो कंपनी को नहीं मिला, और कम और दस्तक का यूज करके कंपनी को जो है राजस्व का नुकसान होने लगा, लोग उसको पर्सनल ट्रेड में इस्तेमाल करने लगे। और यहीं पर वो बैंक ऑफ इंग्लैंड के पास क्या लेने पहुँची, कर्ज लेने पहुँची। और जैसे ही बैंक ऑफ इंग्लैंड के पास कर्ज लेने पहुँची, पार्लियामेंट ने क्या कर लिया, उसको पकड़ लिया। पार्लियामेंट को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को क्या मिला, उस पर शिकंजा कसने का मौका मिल गया। तो इसी समय देखिए 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया पहली बार, इसको रेगुलेट करने की बात की जा रही है। ठीक, तो ईस्ट इंडिया कंपनी इस समय वित्तीय संकट से जूझ रही है। तो जब ये इनके पास पहुँची तो उस समय जो पीएम थे वो कौन थे, लॉर्ड नॉर्थ। इन्होंने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी को इस वित्तीय संकट से निकालने के लिए, यहां पर लिख लीजिए, लॉर्ड नॉर्थ ने ईआईसी को वित्तीय संकट से निकालने के लिए, वित्तीय संकट से निकालने के लिए टोल टैक्स में छूट दे दी। अब ध्यान से देखिए, अगर हमारे पास तीन कंपनियाँ हैं, ईआईसी, एक कंपनी है टेड बेकर, दूसरी है पोल स्टार और चौथी है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। ये तीनों हैं इंग्लैंड की, ये है फ्रांस की।
इन चारों का काम है चाय को बेचना या ट्रेड करना। अब क्या हुआ कि इन सबको दो ड्यूटी देनी होती थी, एक टोल और दूसरा इंपोर्ट ड्यूटी। सबको, इनको भी, इनको भी, इनको भी, इनको भी। लेकिन लॉर्ड नॉर्थ ने क्या किया, टोल टैक्स से इनको छूट दे दी। तो अब इनको कौन सी ड्यूटी देनी है? ओनली इंपोर्ट ड्यूटी, बस। तो स्वाभाविक सी बात है कि बाकी के कंपैरिजन में इनका सामान क्या हो जाएगा? सस्ता। क्यों? क्योंकि इसको टैक्स से क्या मिल गई? छूट मिल गई। अभी सस्ते दाम पर सामान बेचेंगी। लॉर्ड नॉर्थ ने क्या सोचा कि इनको इंस्ट्रक्शन दिया कि अपने जो चाय के कंटेनर हैं, चाय लेकर के आप कहाँ जाइए? अमेरिका, अमेरिकी उपनिवेशों में, अमेरिकन कॉलोनीज में। तो लॉर्ड नॉर्थ ने ऐसा सोचा था कि जब ये चाय जो है लेकर के जाएंगे तो चाय अमेरिकी क्या कर रहे हैं? इंपोर्ट करते हैं। अब जब ये चाय लेकर के जाएंगी और इनकी चाय सस्ती है, कोई भी चीज़ अगर सस्ती है तो ह्यूमन टेंडेंसी क्या कहती है कि उसको आराम से उसको लेने के लिए भीड़ लग जाएगी, भगदड़ मच जाएगी। ये ह्यूमन टेंडेंसी है। तो लॉर्ड नॉर्थ ने क्या सोचा कि अगर ये चाय लेकर के जाएंगे तो अमेरिकी चाय खरीदेंगे, चाय खरीदने के लिए टूट पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि सस्ती है चाय। और दूसरा, तो उसका दो पर्पज सॉल्व हो जाएगा अगर अमेरिकियों ने ऐसा किया तो। पहला पर्पज क्या था कि ईस्ट इंडिया कंपनी वित्तीय संकट से बाहर चली जाएगी, क्योंकि उसकी चाय तुरंत का तुरंत बिक जाएगी, सस्ते में बिक जाएगी। और दूसरा, जब वो चाय खरीदेंगे अमेरिकी, तो इसका मतलब कि वो इनडायरेक्ट रूप से ये मान रहे हैं कि ब्रिटिश पार्लियामेंट को अमेरिकी कॉलोनीज पर टैक्स लगाने का अधिकार है। ये किसने सोचा? लॉर्ड नॉर्थ ने सोचा था, हुआ नहीं। तो क्या सोचा था कि जैसे ही ईस्ट इंडिया कंपनी वहां जाएगी तो दो पर्पस सॉल्व हो जाएंगे। एक तो इनकी चाय सस्ती है तो इनकी चाय पूरी की पूरी बिक जाएगी अगर अमेरिकी खरीदे, क्योंकि वो सस्ती हैं। तो ह्यूमन टेंडेंसी कि अगर सस्ती है चीज़ें तो आराम से आदमी भगदड़ वो करके और वो उसको खरीदना चाहेगा। ठीक, आ, आज ही सोच लीजिए कि अगर पेट्रोल दस रुपये लीटर मिलने लगे तो तुरंत लाइन लग जाएगी। ठीक, कोई चीज़ फ्री में मिलने लगे फिर भी लोग उसको कंज्यूम करेंगे कि हाँ हो सकता है आगे काम आ जाए, उसको ले करके रख लेंगे।
ठीक, कोई भी चीज़ हो ए बी सी डी। तो लॉर्ड नॉर्थ ने यही दो पर्पस सोच करके ईस्ट इंडिया कंपनी को कहा कि अपने चाय कंटेनर, चाय से लदा हुआ जहाज आप अमेरिकी उपनिवेश पर ले जाइए। और अमेरिकी उपनिवेश में कहाँ लेकर गए? बोस्टन में। लेकिन अमेरिकियों ने इस चाय को खरीदा नहीं। उन्होंने चाय कंटेनर, भीड़ थी ही उनके पास, चाय कंटेनर उठाए और सारे चाय कंटेनर अटलांटिक में फेंक दिए। इसी घटना का नाम क्या है? Boston tea party. Boston tea party. अब यहाँ पर क्या हुआ बोस्टन टी पार्टी में? चाय फेंक दी वो तो बात सही है, सबसे बड़ी बात ये थी कि जो अमेरिकी प्रतिनिधि जो प्रतिनिधित्व की मांग कर रहे थे उनका एक पहला सम्मेलन हुआ इस घटना के बाद, जिसको बोलते हैं फिलाडेल्फिया का सम्मेलन। फिलाडेल्फिया में ये कब हुआ? 1774 में। और यहाँ पर इन्होंने क्या किया, आ, ओलिव प्लांट रिजोल्यूशन लेकर के आए। ओलिव प्लांट क्या होता है? ओलिव प्लांट यूरोप में शांति का प्रतीक होता है, ठीक। तो रोमन ने शुरू किया ये कॉन्सेप्ट। तो जब वो एक रोमन राजा दूसरे रोमन राजा को ये भेंट करता था और अगर वो ओलिव से लगा हुआ मुकुट पहनकर दूसरा राजा बाहर निकलता था, इसका मतलब कि वो शांति चाहता है, ठीक। अगर वो उसने इसको फेंक दिया उसके मुकुट को या नहीं पहना, तो इसका मतलब कि युद्ध होगा वहां पर, ठीक। तो ओलिव प्लांट रिजोल्यूशन किसको भेजा? ब्रिटिश पार्लियामेंट को। और इसमें खाली दो मांगे इन्होंने की। पहली मांग क्या की? एक तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में, ब्रिटिश संसद में प्रतिनिधित्व दिया जाए, और दूसरा जो ब्रिटेन ने, ब्रिटिश ने ट्रेड एंड कॉमर्स पर, व्यवसाय एवं व्यापार पर जो प्रतिबंध लगाए थे वो सारे प्रतिबंध हटाए जाएं।
बस ये दो मांग करके इन्होंने भेजा। अब अगर कहते हैं ना कि शांति से अगर मांगिए तो नहीं मिलता तो फिर छीनना पड़ता है। इसको अब ब्रिटिश पार्लियामेंट ने क्या समझा, ये रिवोल्ट है, और कॉर्नवालिस को भेजा कि जाओ इनको और सफाया कर दो। अमेरिका आपको बता दिए कि पहले वाला अमेरिका नहीं था जो 1588 में स्पेनिश आर्मेडा को हरा करके ब्रिटिश ने कब्जा किया था। अब वो पूरी तरीके से क्या हो चुका था, युवा परिपक्व, उसको अपने शोषण का पता चल गया था, उसको अपने अधिकार का पता चल गया था। तो स्वाभाविक सी बात है, आप किसी को हमेशा के लिए बेवकूफ़ नहीं बना सकते। और कॉर्नवालिस ने जब स्थिति देखी ना यहाँ की, तो कॉर्नवालिस ये कह रहा था कि अगर सारे पुरुष मर भी गए होते ना तब भी अमेरिकी क्रांति होती, क्योंकि महिलाएं बची थी। सोचिए इतना ज़्यादा विद्रोह था उन लोगों के मन में, और उन्होंने इतना ज़्यादा भौतिक रूप में उसको रिप्रेजेंट किया। और यहीं पर उन्होंने क्या किया, जब रिवोल्ट का नाम दे दिया तो आर या पार की लड़ाई, तो उन्होंने ये सब सुधार बंद कर दिए और उन्होंने अब सीधे की बात किसकी कही कि हमें स्वतंत्रता दी जाए, हम आपसे सुधार की बात तो कर ही नहीं रहे हैं, अब हमें क्या कीजिए, स्वतंत्र कीजिए, ना तो हम टैक्स देंगे ना हम रिप्रेजेंटेशन मांगेंगे। ठीक, बात समझ में आ गई। तो शुरुआत कहाँ से हुई थी, खाली सुधार की बात। लेकिन जब सुधार को भी उन्होंने नहीं माना तो फिर उससे बढ़कर बात होने लगी। अब यहाँ पर पहली बार स्वतंत्रता की बात हुई और अमेरिकी क्रांति की स्वतंत्रता की उद्घोषणा इसी फिलाडेल्फिया सम्मेलन के बाद 4 जुलाई 1776 को हो गई। अमेरिका ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर लिया। ठीक, बात समझ में आ गई। तो ये था बैकग्राउंड। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ये देखेंगे कि इस अमेरिकी क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा। ठीक, तो तब तक के लिए खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, मेहनत कीजिए। धन्यवाद।